Manish kashyap ने एक न्यूज चैनल से बात करते हुए काफ़ी अहम खुलासे किए हैं। उन्होंने बताया कि आखिर वो लोकसभा चुनाव कहां से लड़ने वाले हैं। Manish kashyap ने ये भी बताया कि उनके पिताजी खुद को गोली मारने वाले थे। वहीं Manish kashyap ने इस बात का भी खुलासा किया कि अगर उन्हें स्पीडी ट्रायल चलाकर अगर सजा दिलवा दी जाती है या फिर चुनाव के दौरान उन्हें फिर से साजिश रचकर अगर जेल भेज दिया जाता है तो आखिर उनके बदले में कौन चुनाव लड़ेगा। उन्होंने क्षेत्र का भी ऐलान कर दिया। इसके साथ ही साथ उन्होंने ये तमाम बातों पर से परत दर परत खुलासा किया कि आखिर वह Bihar के लोगों के लिए क्या करने वाले हैं, आखिर वह किस क्षेत्र से चुनाव लड़ने वाले हैं, अगर उनको जेल हो जाती है तो उनके बदले कौन चुनाव लड़ेगा। और इसी के साथ उन्होंने इस बात का भी खुलासा किया कि उनके पिताजी खुद को गोली मारने वाले थे, आखिर क्या कारण था। इस तीन से आठ मिनट की रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने वाले हैं, लेकिन आप उससे पहले Manish kashyap का दस सेकंड का ये क्लिप देखिए।
इस बार लड़ूंगा।
इस बार तो दोनों है, चौबीस में लोकसभा है, पच्चीस में।
पच्चीस में है ना, हम चौबीस में लड़ेंगे, हम लड़ेंगे,
लोकसभा लड़िएगा। अच्छा, और जो मोतिहारी से लड़ने की जो चर्चा हो रही है वो कहाँ तक सही है?
हम लड़ेंगे, बस इतना जानिए।
हम्म।
हमारा, हम चंपारण में कहीं से भी लड़ेंगे, लेकिन लड़ेंगे जरूर।
हम्म।
गलत हुआ है, मैं वहां पे उन लोगों के बीच में बैठ के साबित करूंगा कि भाई तुम लोगों ने जिसको दबाया, कुचला, मसला, वो तुम लोगों के बीच में आके बैठ गया है।
अच्छा।
तब तो आप चुनाव लड़िएगा।
क्या जरूरत था तेजस्वी जी को, क्या जरूरत था, क्या जरूरत था मुझे ऐसे मेरे साथ ऐसे करने के लिए, क्या जरूरत था, क्या जरूरत था?
हम्म।
उनको तो मौका मिलेगा, पार्टी कहेगा कि यहां से लड़ जाओ, वहां से लड़ जाएंगे।
आप पार्टी पार्टी कह रहे हैं, कौन पार्टी?
क्या पता मेरा पार्टी हो सकता है।
अच्छा, आप
लोग सोच रहा है ना कि Manish kashyap को फिर से जेल डलवा देंगे। इन लोगों को नहीं पता, अगर Manish kashyap को जेल डलवाएंगे, Manish kashyap अपने बाबूजी से इस्तीफा दिलवा के Manish kashyap अपने बाबूजी को लड़ा देगा।
नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप लोग देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और फेसबुक पेज को फॉलो जरूर करें। और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर और परत दर परत step by step Manish kashyap ने जो भी अहम खुलासे किए हैं, जो भी जनता के मन में सवाल है, उन सारे सवालों का जवाब दिए हैं। तो इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर Manish kashyap किस लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने जा रहे हैं, अगर उनको जेल होती है तो उनके जगह पर कौन चुनाव लड़ेगा, वो अगर उनको कोई पार्टी अगर टिकट अगर नहीं देती है तब उस स्थिति में वो क्या करेंगे, और Manish kashyap के पिताजी आखिर खुद को गोली क्यों मारने वाले थे। तो सबसे पहले आपको बात करते हैं कि आखिर Manish kashyap कहां से चुनाव लड़ेंगे। तो आपने सुन लिया होगा कि Manish kashyap ने कहा है कि वह चंपारण से ही, वह चंपारण से ही चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि मोतिहारी हो, बेतिया हो, पूर्वी चंपारण हो या फिर पश्चिमी चंपारण हो, वो हर क्षेत्र के विधानसभा से पूर्ण परिचित है, हर विधानसभा की सभी गलियों से पूर्ण परिचित हैं। और उन्होंने कहा कि वो मोतिहारी से भी चुनाव लड़ सकते हैं, बेतिया से भी चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन उन्होंने साफ साफ कह दिया कि चंपारण से ही वह चुनाव लड़ेंगे और चंपारण से उनका जीतना भी तय है। इस बात का भी उन्होंने चैलेंज किया कि वह जीत कर भी दिखाएंगे, सिर्फ वह लड़ेंगे नहीं बल्कि जीत करके भी दिखाएंगे और उन्हीं लोगों के बीच में जाकर के बैठेंगे जिन लोगों ने उन्हें फंसाने का काम किया था। यानी कि उन्होंने साफ साफ कह दिया कि वो संसद में जाकर के बैठेंगे और लोकसभा में जाकर के बैठेंगे, लेकिन Manish kashyap के समर्थक चाहते हैं कि Manish kashyap सीएम बने, तो आखिर Manish kashyap अगर लोकसभा चले जाते हैं तो वो Bihar के सीएम कैसे बन सकते हैं। इस बात का भी उन्होंने जवाब दिया कि दरअसल Tejashwi Yadav हो या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, ये कहीं एक लोकसभा या विधानसभा क्षेत्र का नेतृत्व भले ही करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस प्रकार से पूरे देशवासियों के लिए काम करते हैं, ठीक उसी प्रकार से Manish kashyap भी Bihar के चौदह करोड़ बिहारियों के लिए काम करेंगे। और उन्होंने कहा कि अगर वह लोकसभा में अगर जाते हैं तो Bihar के लोगों के हितों के लिए वहां पर बुलंदी के साथ आवाज उठाएंगे। इसी के साथ ही साथ उन्हें इस बात का भी अंदेशा सता रहा है कि हो सकता है कि उनके साथ विश्वासघात हो जाए, और विश्वासघात के बारे में तो वे पहले भी बता चुके हैं कि उनके साथ विश्वासघात हो सकता है और अगर उन्हें अगर टिकट नहीं मिलता है तो इसके लिए भी उन्होंने एक बड़ी घोषणा कर दी है। और उन्होंने कहा है कि अगर उन्हें अगर टिकट नहीं मिलता है तब वह अपनी पार्टी बनाकर अपने चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने का काम करेंगे। यानी कि कहीं ना कहीं Manish kashyap को इस बात का भी डर सता रहा है कि हो सकता है कि BJP उन्हें टिकट ना दे। जिस प्रकार से अखिलेश यादव जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनकी भाभो यानी कि उनके चचेरे भाई की पत्नी BJP में शामिल हो जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी BJP उन्हें टिकट नहीं देती है, जिससे ही ये कयास लगाया जा रहा है कि जिस प्रकार से डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे को नीतीश कुमार ने भरोसा दिया था, लेकिन विधानसभा में उन्हें टिकट नहीं दिया, जिसके बाद अब वह कथावाचक बन गए हैं। ठीक उसी प्रकार से Manish kashyap को भी लग रहा है कि भले ही वह भाजपा के तमाम नेताओं से मिल रहे हो, लेकिन हो सकता है कि उनके साथ भी विश्वासघात हो जाए और उन्हें BJP टिकट ना दे। इसी बात को लेकर Manish kashyap ने साफ साफ कह दिया, यानी कि उनका ए के साथ साथ प्लान बी भी तैयार है कि अगर Manish kashyap को टिकट BJP नहीं देती है तो Manish kashyap अपनी पार्टी बना करके अपने चुनाव चिन्ह पर या अपनी पार्टी अगर ना बना पाए तो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात तो यह है।
कि Manish kashyap के इस बात पर लोगों ने भी काफ़ी सपोर्ट किया है और लोग चाहते हैं कि Manish kashyap निर्दलीय चुनाव लड़े, वह किसी पार्टी से जुड़कर चुनाव न लड़े। आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। आप कमेंट करके जरूर बताइए कि क्या Manish kashyap को BJP से टिकट पर चुनाव लड़ना चाहिए या फिर Manish kashyap को क्या निर्दलीय चुनाव लड़ना चाहिए, ये आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। वहीं आपको बताते चले कि Manish kashyap ने इस बात का भी खुलासा किया कि उसके पिताजी खुद को गोली मारने वाले थे। इस बात का खुलासा Manish kashyap ने एक न्यूज़ चैनल से बात करते हुए किया और कहा कि जब Manish kashyap पर एनएसए लग गया था तब उसके फौजी पिता को काफ़ी शर्म लग रहा था कि जिस व्यक्ति जो व्यक्ति देश की सेवा कर रहा है उसके बेटे पर एनएसए के तहत, रासुका के तहत कार्रवाई की गई, आखिर उसे देशद्रोही साबित किया गया। और Manish kashyap के पिता इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुके थे, डिप्रेशन में जा चुके थे कि खुद को ख़त्म करने का प्लान बनाया और खुद को गोली मारने की तैयारी कर रहे थे। वहीं Manish kashyap ने यह भी बताया कि अगर वे उनको अगर साजिशन अगर फिर से अगर जेल भेज दिया जाता है, जैसा कि सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि Manish kashyap को एक बार फिर से जेल भेजने की साजिश रची जा रही है ताकि Manish kashyap चुनाव लड़ने लायक न रह जाए, क्योंकि जिस व्यक्ति को भी किसी भी मामले में सजा हो जाती है वो व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ सकता है, अयोग्य घोषित हो जाता है लालू प्रसाद यादव की तरह। उसी प्रकार से Manish kashyap को एक बार फिर से जेल भेजने की साजिश रची जा रही है और कहा जा रहा है कि चुनाव से पहले Manish kashyap को जेल भेजा जा सकता है। इस सवाल का जवाब देते हुए Manish kashyap से जब सवाल पूछा गया कि अगर आप जेल चले गए, अगर आपको जेल भेज दिया गया, अगर कोर्ट आपको अगर सजा सुना देती है, अगर चुनाव लड़ने पर आपको प्रतिबंध अगर लगाया जाता है, उस स्थिति में आप क्या करेंगे? तो इसके लिए भी Manish kashyap के पास प्लान बी तैयार है। और Manish kashyap ने कहा कि अगर उन पर कोई भी साजिश होती है, अगर स्पीडी ट्रायल के तहत अगर उनको जेल भेज दिया जाता है, तो Manish kashyap ने घोषणा कर दिया कि वो अपने पिता को, जो पिता उनके फौज में थे, उनको वह लोकसभा चुनाव में उतारेंगे, अपने जगह पर उतारेंगे और अपने पिता को चुनाव लड़ाने का भी ऐलान Manish kashyap ने कर दिया। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल Manish kashyap से जब ये सवाल पूछा गया कि आखिर अगर आप एक लोकसभा क्षेत्र से या एक विधानसभा क्षेत्र से अगर आप चुनाव लड़ते हैं तो Bihar के जो 12 करोड़ 14 करोड़ जो जनता है उनकी जो आशा और उम्मीद आप पर है, आप उसको कैसे पूरा करेंगे? इस पर Manish kashyap ने जवाब दिया और जवाब क्या दिया, उन्होंने जवाब में सवाल के बदले सवाल ही कर दिया कि क्या नरेंद्र मोदी बनारस से अगर चुनाव लड़ते हैं तो क्या वह सिर्फ बनारस के लोगों का भला देखते हैं? क्या अगर Tejashwi Yadav राघोपुर से चुनाव लड़ते हैं तो क्या वो सिर्फ राघोपुर को देखते हैं? और ये सवाल के बदले में सवाल करके Manish kashyap ने एक बेहतरीन जवाब दे दिया कि वो अगर लोकसभा चुनाव भी अगर जीतते हैं, लोकसभा चुनाव अगर लड़ते हैं और जीत कर अगर संसद अगर पहुंचते हैं, तो ऐसे कई सारे नाम हैं जो कि बाद में जाकर के राज्य की गद्दी उन्होंने संभाली और उन्होंने योगी आदित्यनाथ का नाम लिया। आपको बताते चले कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी लोकसभा सांसद थे और लोकसभा सांसद रहने के दौरान ही अचानक BJP उन्हें यूपी के सीएम का कैंडिडेट घोषित कर देती है, यूपी का सीएम मनोनीत कर देती है और उसके बाद योगी आदित्यनाथ यानी कि केंद्र की राजनीति को छोड़कर यूपी की राजनीति करने चले जाते हैं, यूपी के मुख्यमंत्री की गद्दी पर आसीन हो जाते हैं। और Manish kashyap ने भी कहा कि अगर जनता अगर चाहेगी तो आगे चलकर Bihar के मुख्यमंत्री भी बनेंगे। हालांकि उन्होंने तमाम यूट्यूबर से, तमाम पत्रकारों से Manish kashyap को सपोर्ट करने का आह्वान किया है। और Manish kashyap अगर निर्दलीय अगर चुनाव अगर लड़ते हैं, अगर अपनी पार्टी बनाकर अगर चुनाव लड़ते हैं तो positive India का भरपूर सपोर्ट उन्हें मिलेगा। prince kumar singh उन्हें तन मन धन से सपोर्ट जरूर करेगा। और Manish kashyap को क्या निर्दलीय चुनाव लड़ना चाहिए, क्या Manish kashyap को BJP से चुनाव लड़ना चाहिए, और क्या Manish kashyap को अगर जेल हो जाती है तो क्या Manish kashyap को अपने पिता को अपनी जगह पर लोकसभा चुनाव लड़वाना चाहिए? इन सारे सवालों का जवाब अब जनता ही देगी, आप ही देंगे। और आप ही comment करके बताइए कि आप क्या चाहते हैं। और इस वीडियो को आपको Manish kashyap से अगर आप प्यार करते हैं तो इस वीडियो को शेयर कर जन जन तक पहुंचाने का काम जरूर कीजिएगा। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।